हलो स्टुडेंट मैं उमेश पंडे आज आप सभी लोगों के सामने मॉटल प्रश्ण पत्र कक्षा बारा सहित्तिक हिंदी और समान हिंदी सभी प्रशार्थियों के लिए महत्पूर वीडियो लेकर आप लोग इसको अंत तक जोड़ देखोगा सबसे पहले में बता दू अगर आपका सहित्तिक हिंदी है तो उसे हिंदी ही समझिए और समान हिंदी का मतलब समान हिंदी ही है ठीक है सहित्तिक मतलब आपका कला विशे होगा मतलब आटशाइड है तो आपका सहित्तिक हिंदी है और अगर आपका विज्ञान वर्ग है या फिर वालिज्ज वर्ग ह है आपका तब आप लोग के लिए समान हिंदी रहेगा तो चलिए एक स्टार्ट करते हैं प्रारम के पंदर्वन आप लोगों पढ़ने के लिए प्रेश्ण पत्र मिलने वाला है और सबसे पहला जो सेक्षन है प्रेम सागर है गोरा बादल के गथा या प्रत्वी राज रासु है तो इसका आप लोग उत्तर जानते हों कि खड़ी बोली गद्दी की प्रमालिक रचना जो मारी जाती है गोरा बादल की कथा इसी प्रकार के आप लोग के प्रश्ण बोर्ड में जरूर आएंगे कि प्र लोग अच्छे से पढ़ लीजिए चार ऑपशन हाला कि मिलेंगे अपको लोग हिंदी प्रदीप के संपाधक कौन थे चार ऑप्शन मिलेंगे हिंदी प्षम संपाधक कौन थे तो बाल कृष्ण भठ इसका सही उत्तर है और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग ज् पढ़के जाईए एक पत्र का बोर्ड में अवश्य पूछी जाएगी तो यहां पर महातुपूर्ण प्रिष्ण की सीरीज मैंने बताई है साथ सेटों को मैंने अपने एक ही प्रिष्ण पत्र में रखने का पूरा प्रयाश किया है आप लोग इसको अच्छे से कंठस्त कर ल रही है अगला जो अंगा प्रिष्ण है गोरा बादल की कथा जो की जटमल है इसको जरूर पढ़ें और ध्यान रखेगा जो पूर्व भारतेंदु यूग के चार उन्नायक थे जिनका नाम मैं बता रहा हूं इसको ध्यान पूर्व का आप लोग कंठस्त कर लिजे इनसे भ महत पूर्ण जो हैं साहितिकार है उसके बाद आप लोगोंने दूसरे जो पढ़ें रखेंगे वो थे ललू-लाल जो की प्रेम सागर रचना है इनकी तीसरे सदल मिसर नसीकेतों पाक्ष्यान है और इंसाल लाखा की जो रचना महत पूर्ण है वो है रानी केत्की की कहानी यह चार प्रमुक उन्नायक हैं अब आगे बढ़ते दिवेदियु की पत्रिका इन्वे से कौंस है हिंदी प्रतीव हंस पत्रिका पत्रिका पत्र धर्म यूग है तो प्रताब आप लोग लगा सकते हो परिशागुरु के रशनाकार लाला शुरी निवास दास है यह भी आगे बढ़ते हैं बाळगी कि किस więks रशना है तो थेक्छा़ कुछ प्रस्ण आप लोगों क्याएश कर सकते हैं जैसे क्याशन 그냥 गता कर एक उपन्यास है तो बिल्कुल इसी तरह से आप लोग अच्छे से समझ के जाएगा कि जहां पर उपन्यास है तो कंफ्यूज कर सकता आप लोग को बाणवट्टी की आत्मिकता यह आत्मिकता ना गवर एक उपन्यास है लोग समझ गये होंगे यात्रा आइं बोड़े में जैसे गूका आप लोग को लिखने होते हैं यहां पर मैंने ज्यादा इसलिए आप लोग को त्यारी करनी है साथ सेट की सीरीज को मैंने अपने एक ही प्रिशन पतर में रखा है तो मैंने अत्रिक्त कुश्चन को रखा जिसमें आप लोग तयारी अच्छे से हो सकें पहला जो कुश्चन है वैदेही वनवास के रचेता कौन है अगर दोना मैं से कोई आता है तो आप लोग अवेश रटेम्ट करें प्रकरती के सुकुमार कभी कहलाते हैं तो ध्यान पूरवक समझेगा सुकुमार कभी सुमित्रा नंदनपन्द को कहा जाता है सबसे महत्वून है इसी को आप लोगों को समझना है ठीक है आगे देखते हैं और हाँ एक चीज़ और समझ लिए जैसे यहां पर प्रकरती के सुकुमार कभी कहलाते हैं सुमित्रा नंदनपन्द उसी तरह आधुरी की मीरा कहलाती है मादेवी वर्मा ठीक है समझ गया है और आगे बढ़ते है देरे देरे प्रयोगवादी काविधार की कभी है इन्वे से कौन से प्रयोगवादी काविधार की कभी है तो प्रयोगवादी कभी तागी विश्य से आप लोग ने पढ़ा रख्या होंगी आगे इसके कभी है उसके बाद रीतिकाल का दूसरा नाम जरूर पढ़े ध्यान जो अने नाम है इसको भी आप लोग कंटस कर लिजे अगला है आदुन यूग की मीरा भी आप लोग मैंने बढ़ता है था मीरा भाई ही इसका सही उतर है तीसरा तार सब्तक देखिए बहुत ज्यादा कोश्चन की सीरीज मैंने यहां नहीं रखी मैं बताता चल लाँ हर एक को 69 था फिर उसके बाद 61 ऐसे ठीक है चार यह बने थे तीसरा तार सब्तक का प्रकाशन वर्स आप लोग समझ गया होंगे 1969 59 वाला आप लोग जरूर करके हैं हिंदी के प्रतम कभी सरहपा यह कभी कि संप्रदाएं की हैं तो इसका सही उत्तर है सिद्ध संप्रदाएं तीसरा बिल्कुल सही है आप लोग इसको कंठेस्ट कर लें और हाँ सबसे महातुर पूर्ण चीज जो अस्ट छाप के कभी हैं उनको भी आप लोग जरूर देख लेजेगा जिसमें सूर्दास प्रमुख है तो इसी प्रकार से आप लोग पढ़ते चलिएगा लोकायतन के रिचना तो अवश्य आईगी आप लोग सभी समस्ते समय शीमा आई अवश्य पढ़ें तो 993-138 इस भी तक कई किताबो में 743-1343 तक दिया है परिसान होने की अवश्यक्ता बिल्कुल नहीं है आप लोग उसी से संबंदिर प्रश्ण का उत्तर देख सकते हैं मतलब आस पास जो भ , निमलेकर प्रशन हों के उत्तर दो यहां बता रहा हूं आप लोग पुस्तिका के माध्यम से देख सकते हैं और अच्छे से समझ सकते हैं बहुत जादा मैं समय नहीं ने रह Maybe one पहला जो यहां पर गध्यांस मैंने रखता सबसे महातुपूर चेप्टर का है तीन चेप्टर में आप लोगों बता रहा हूं इसके गध्यांस आप लोग अच्छे से कंठस कर लें कौन-कौन से हैं पहला जो गध्यांस है वह राष्ट का सुरूप है वासुदेव शराण अ गरवाल है दूसरा अशोग के फूल हजारे पर सादिवेदीजी की गरष्ण अच्छे से पढ़िये भाष्ण और आधुनिक्ता ये तीन पाठ हैं जिसके गध्यांस हर साल प्रत्यक वर्ष पूछे जाते हैं बोड के प्रक्षा में तो यहां पर जो पहला यहां पर दिया ह इसको धियान पुर्ण को मैं पढ़के सुना देता हूं उम्मेद है आप लोग समझ जाओंगों किस चैप्टर से यह लिया गये हैं राष्ट का तीसरा अंग जन की संस्कृति है मनुष्ण ने योगो योगों में जिस सब इता कर निर्माल किया है वही उसके जीवन को संस्कृति है जन का मस्तिस्क है संस्कृति के विकास और अभ्योदय के द्वारा है राष्ट की व्रद्धी संभव है राष्ट के समग रूप में भूम और जन के साथ-साथ जन की संस्कृति का महातुपून स्थान है यदि भूम और जन अपनी संस्कृति से विरहित कर दि आप लोग अपने पुस्तिका के माध्यम से भी देख सकते हैं कौनकों से पूछे गए हैं तो संदर्व आप लोग समझ गये होंगे वासुदिन रगवाल का पहला जो आप लोगों पुस्तिका के माध्यम से पढ़ सकते हैं अगला जो महात्यपूर्ण मैंने यहां पर रखा है यह इसको भी ध्यान पूर्ण समझ लीजे हाला कि मैंने यहां पर थोड़ा सा क्लियर मैं बता देता हूं अगर आपके पास विद्या है तो यहां पर मैंने देखिए पेज नंबर डाल रखा है विद्या में पेज नंबर 27 पे आप लोगों को यह गध्यान मिल जाएगा और पहला जो गध्यान से वो विद्या के ही पेज नंबर 26 में आप लोगों को मिल जाएगा तो इससे आप लोगों को साहता मिलेगी आप लोग इसको अवस कंठिस कर लें ठीक है दू वर्तमान की जकर नहीं है रखना चाहता है वरन अपने वर्दान से पुष्ट करके आगे बढ़ाता है रचाता है उस राष्ट का हम स्वागत करते हैं अगला जो गद्यांज मैंने यहां पर रखा है वो अशोक के फूल से है चारिश प्रसादी वेदी की रशना है अशोक का प्रक्षी जितना भी मनुहर हो जितना भी रहस में हो जितना भी अनंकार में हो परन्तु है वहां विशाल सामन्त सब्विता की परिश्क्रत रुची का ही प्रतीक है जो साधान प्रजा के परिश्रमों पर पली थी उसके रक्त के संसार कणों के खाकर बढ़ी हुई थी और जट घटा दी दुनिया अपने रास्ते चली गई अशोग पीछे चूड़ गया तो उम्मीद है आप लोग समझ गे होगे कौन सा पार्ट है या और इसके लिखा कौन है उसके बाद विद्या का ही आप लोगों को एक और गध्यांस मिला जिसका पेज नमबर दिया है मैंने प शब्द प्रयाया अने देशों में बिना परिवर्तन के वैसे ही प्रयुक्त किया जाता है यदि हर देश उस चेज के लिए अपना अपना नाम देता रहेगा तो उस चेज को समझने के दिक्कत होगी जैसे रेडियो टेलिविजन इस पूतनिक प्रयाया सभी भाशाओं के लिए एक ही शब्द प्रयुक्त हैं और एक उधरान देखिए सेड़ी लगाना उपर चड़ने के लिए अनाधिकाल से भारत में एक ही सदसादन के लिए मुझूद था सीड़ी आउद्यों की करांति के आवशक्ता उनिसार और भी कई तरह की सीड़ियों का निर्मान किया जैसे लिफ्ट, एलिवेटर, एसकलेटर, अध्यादी तो यहाँ भी एक गंध्यान से आप जो मैं बताने जा रहा हूं इसका पध्यान से आप लोग ध्यान प्रूवक समझेगा अपनी उत्तर पुस्तिकाओं के माध्यम से आप लोग अच्छे से सीख सकते हों विद्या मे पेज नमबर 35 पर यहाँ पध्यान से मिल जाएगा करपा निधान सुजान संभुहेगी गतिजानी दियाउसीस पठ ठाम बाम करी के मनमानी सकुचती एंचती अंग अंग सुकसंग लजानी जटा जूट हिम कूट सघन बन सिमिटी समानी तो यहाँ पध्यान से अवश्य प पेज नमबर 49 पर आप लोग देख सकते हो तुम मान सहीन तुम रखत हीन तुम अस्तिसे तुम शुद्ध बुद्ध आत्मा केबल हेचर पुरान हेचर नवीन तुम पूर्ण एकाई जीवन की जिसमें आसार्ज भाव शुनिलीन आधार अमर होगी जिस पर भावी की संस्क पढ़के जाएं और यहां पर जो अंतिम पध्यांस में रखा है इसको भी आपनों कंटेस कर लें सावधान मनुष यह दिविग्यान है तलवार तो इसे फेक तेज कर मुह सुरतिये पार हो चुका है सिद्धितू शिशु अभिय अग्यान फूल काटो की तुझे कुछ भी नहीं है पहचान खेल सकता तू नहीं ले हाथ में तलवार काट लेगा अंग तीखी बड़ी है यह धार तो पध्यांस को सिर्षक और कवी का नाम लिखें लेगां के व्याक्या करें कभी ने भातिक वादिया और विज्ञानी के मानों को क्या छेताव ने दिये कभी ने तल दोनों को ही लेकर मैंने इस प्रश्ण पत्र को बहुत ही बारिक तक साथ बनाया है ध्यान पूर्वक समस्ते चले अभी तक तो आप लोगों के लिए कॉमन पेपर है निमलेकित में से किसी एक लेका का जीवन परचे देते हुए कृतियों का उल्ले की चे तीन ही आप लोग पहला है मैतरी श्रण गोद, दूसरा जेशंक प्रसा, तीसरा रामधारी सिंग दिनकर और महादीवी वर्मा ये चारो ही प्रश्ण आप लोगों के सामने हैं जरूर देखें अच्छे से तयार करें पांच नंबर का आप लोगों से यहाँ प्रश्ण पूछा जाता है उसक समझेगा दो प्रश्ण पूछने को यह की करना होता है दूसरा में बहातुरा तो पंचलाइट कहानी के प्रमुख पातर के चारितर विश्चताओं पर प्रकार्ट डालना है तो इसको आप लोग लिख सकते हैं अगर उपर वाला नहीं यहादे तब उसके बाद स्वापति खंड कावी के आधार पर किसी एक खंड कावी के प्रश्णों के उतर देना है जैसे जो प्रमुख विशेष्जा हूंगी हैं खंड कावी की वह आप लोग लिखतें जो भी लोग हो सकते हैं अपनी परठिकरम को देखें ध्यानतकर देखें आप लोग को यहाँ पर देख States कोई एक प्रश्ण का उत्तर आप लोग को देना है ध्यान पूर्वक जाहिए एक पपर देने उसके बाद सेक्षन भी है या खंड भाक है इसमें के प्रश्ण मैं बताने जा रहा हूं ध्यान पूर्वक सुनीगा निमलेकिस संस्क्रत गद्यांसों में से किसी एक कस संद्र्म हिंदी में नुवात करना है मतलब संस्क्रत पेज नंबर 89-79 पे आप लोग इस गध्यांस को प्राइप कर सकते हूं तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको मैं बताने चलना हूं किस प्रकार से आपको को लिखना है इसको भी देख लेते हैं संस्क्रत से साहित्यम सरसम व्याक बेचना संस्क्रत साहित्य वर्तते नामेत्र तादुर्शी दयादानम शौचम आधरयम अनुसुया श्मा अन्य चाने कगे गुड़ा अस्य साहित्य से अनुशीलने संजायते इस तरह से आप लोगों गध्यांस मिलेगा और आप लोगों को इस गध्यांस के माद्यम से हिं और उसके बाद ध्यानपूर्वक समझेगा आप लोग समने एक ही गध्यांस होगा आप लोग एक गध्यांस लिखना और एक पध्यांस लिखना यहाँ पर मैंने गध्यांस थोड़े सा बढ़ा दिये चैप्टर मैं बता दूं कौन कों से चैप्टर महातुपूर्ण है संस पूछे कहें दूसरा जो यह मैं गध्यांश पढ़ने जारों उसको आप लोग महामना मालवी से देख सकते हों महामनस्ट्य मादर्मोहल मालवे से जन्म पर आगे प्रतिश्चित परिवारय भवत अस्य किताप पंडित ब्रिजनात मालवी संस्कृत स्य सामानिया विद्वान जानाना मनांसी अमोहयत अतहा अस्य सुहर्दय हतत पड़न वी पदवी प्राप्य देशस्य श्रिस्तराम सहिवा करतुम प्रेरित वंतह ततनुसारम आये विदी परिक्षा मुर्तियां प्रयागस्थे उच्च नियायले प्रांग विक विवाकर वत करतुम भारतं प्रकृष्ट ग्यानिन मधुराले आपेन उदार विवाहरने चाय सिग्रमेवे वित्रानाम नियाधिशनांच सम्मान भाजनम प्रफेत तो यह आप लोग को से गध्यांस हिंद्यानवात के लिए पूछा जाएगा संदर्व सहित लिखेगा अब जो यहाँ पर मैंने गध प्रफेत लोग दोसरा मिल जाएगा तीसरा जयनती ते महाभागवा जन्सीवा पराणाजा जरा मत्यूं भेहम और नास्ति ये शाम किरतिन तनों क्वचित यह आप लोगों पेज नमपर 68 में मिल जाएगा अब ध्यान पूर्वक समझेगा यहाँ पर थोड़ा सा पार्टिशन है अगर आपका सहित्तिक हिंदी है सहित्तिक के मतलब अगर आप लग का आप साइड है आप सब्जेक्ट न इनका कला विश्य है ठीक है देखिए ध्यान पूर्वक समझेगा यहाँ पर आप लोगों को कुश्चन नमबर 9 में निम्लिकित में से कि नहीं दो के प्रश्न उक्तर आप लोगों को उतर में लिखने जबकि समान हिंदी के जो अभ्यार्थियों उनको प्रश्न उक्तर बि अधिकवी कहा असीत विद्यारती की तजेत किमर्त विद्याधनम सर्वधनम प्रधनम और श्री मालिवेश्य प्रितु की नाम आसीत मदन मोहन मालिवेश्य जैन्ब कुत्र अभवत यह आप लोगों को पेज नमबर 85-86-84 में मिल जाएंगे उमीद है आप लोग अच्छे स कर लेंगे इसको अगला वीर स्रंगार हास एवं करोनरिस का स्थाइभाव के साथ उसकी परिभास आवसलिखे अगर आपका साहित दिखिंदी है उसके बाद अनुपरास श्रेलेस उक्मा और उत्परेशाल यह चारों अलंकार अच्छे से पढ़के जाएं अलंकार आपकी क यहां पर पांचो आप लोग अच्छे से कंठस्ट कर लें जन संख्या व्रद्धी की समस्या विज्ञान वर्दान या अभिशाप परियाम और प्रदूर्शन की समस्या और समाधान मेरा परिकभी यह साहितिकाल और कोरोना एक वैश्विक मिमारी प्रेश्ट संख्या तिर विंजन संदी होगी इसी प्रकार से नायक और प्रजेते तो नायक पावक भी हो सकता है कुछ और भी हो सकता है अन्य संदी विच्छेत भी हो सकती एक स्वर संधी और एक विंजन संदी अवस होगी यह आप लोग अच्छे से समझ लीजे तो सचित का संदी विच्छेत हो स क्योंकि आप लोग इस तरह के प्रिश्म को उत्र अच्छे से दे सकते हों उसके बाद खा नीलोत पलम में समास का उनसा है तो नीलोत पलम आप लोग समझ गयोंगे बहुबरी माफ कीज़े करमधारे समास के अंतरगत यह आता है और प्रतिग्रहम जिसमें उपसर्ग संख्या संख्या आगे मिल जाए उपसर्ग का मतलब जो सब्दाम किसी सब्द की आगे जुड़ते हैं उपसर्ग कहलाते हैं अगर उपसर्ग लगा कोई शब्द मिल जाए तो अब यह भाव लगा सकते हैं आप लोग आगे बढ़ते हैं पिपताम और त्रिष्ट किस धातुलकार प प्रथ्य काूंसा है प्रत्य subtype are के बाुटव żyर्व से अगर सरफ्य tamam भीभोप्स संदें संवंदित नियम भी बतायँ ग्रम प्रिता ओध्यानममा थ्यक्षुका-पmoon और श्री ग्रिवे नमा ये तीनों में से आप लोगों को पताना है किसमें कौन सी नियम लगा है और विभक्ति जरूर बताएं चवधुमें प्रिश्ण में आप लोगों से कि नहीं दो वाक्यों को संस्कत में अनुवात करने के लिए पूछेगा नदियों में गंगा सबसे पवित्र हैं गुर्व का आदेश का पालन करो राम ने रावन को बांड से मारा सदा सत्य बोलना चाहिए गंगा हिमाले से निकलती है इन चारों का ही आप लोगों को किनी दो वाक्यों का संसकत में लिखना है तो अमीद है आप लोग साहितिं हिंदी के जो पेपर है आप ल गर फूक तमासा देखना और अंतिम है 9-11 होना उसके बाद 10 में का है निकलती सब्दों में संदी विच्छेत के सही विकल्प का चैन करना पहला पाव कहा शंदी विच्छेत क्या होगा पाव धन अकहा पाव प्लस अकहा पधन आव कहा या पाधन वकहा तो इन में से कोई वाले और भी विश्यों की वीडियोस में आफिलबर करने वाला हूं और उमीद है यह पेपर आप लोगों को बहुत ही अच्छे जाने वाला है अगला मद्वारी का संदी विच्छेत क्या होगा चार ओप्सन है कोई एक ओप्सन ही सही है आप लोग यह तयारी हो चुकी पढ़ना है जरूर पढ़ने उमीद है महां तो पूर्ण वीडियो का आप लोग अंतर तक जरूर देखोगे आगे देखते हैं ग्यार्वें का निमली शर्द यूगदुम का सही अर्थ चैन करना है केवल दो ही पूछे जाएंगे आप लोग को मैंने ज्यादा दी है इसका दूसरा है अभिराम और अभिराम का अर्थ बताना है तीसरा अंबुज और अंबुद का अर्थ क्या होगा पुरुष और पुरुष का अर्थ क्या होगा जलज और जलत का अर्थ क्या होगा अनल और अनिल का अर्थ क्या सही होगा यह आपको ऑप्सिनल में लगाना है उसक एक करना है, दो अर्थ लिखने है, नाग है, पतंग है, पयोधर है, कर है, कनक है, अंबर है, अंक है, कपी है, द्विज है, और अली है, ध्यान पूरवक समझेगा, पढ़ने आप लोगों के दसों हैं, और अच्छे सपढ़के जाएगा, इनी दसों में से, कोई न कोई एक आ प्रिमा ना हो, और अगला जिसके सप्तुर का जन्म ही ना हुआ हो, जिसने इंद्र को जीत लिया हो, जिसकी उपमा ना दी जा सके, ये सभी के आप लोगों को ऑप्शन जरूर मिलेंगी, आप लोग अच्छे से ऑप्शन को पढ़ें, उसी प्रिकार से उत्तर को अवश्य लगाएं, अगला घार नेमलिक्त मैं से किनी दो बाकियों को शुद्ध करके लिखना है, शुद्ध करने का तरीका मैं बता चुका हूँ, अगर आप लोगों को थोड़ा सा इन्फियो जाने तो मैं फिर से बता देता हूँ, यहाँ पर एक फूल की माला लाओ, तो एक फू बहुचन में होता है, उसके लिए दूसरा बहुचन नहीं लगाते हैं, तो उनके अनेकों नाम है, अनेक अपने आप में बहुचन है, किसी भी बहुचन का और बहुचन नहीं करते हैं, यहाँ शुद्ध गाय कभी नहीं होती है, दूद शुद्ध होता है, तो यहाँ गाय और चौपाई यहां पढ़के जरूर जाएं उसके बाद त्रतेर हुए प्रेशन में आप लोग को अपने मोहले में गंदगी की सफाई कराने हैं तो नगरपाल का अदर्ष को एक शिकायती पत्र लिखने के लिए कुछा जाएगा अगर नहीं आता है तो आप लोग मात्य में विद्याले में लिपिक के रिक्त पत्र नियुक्ति हीतु विद्याले के प्रवंधक या प्रधानाचार को पत्र अवश लिखके जाएं तो 95 पेज नंबर में आप लोग मिल जाएगा और उपर वाला 97 पेज में मिलेगा इसी तर से सभी के सामने अमने पेज नंबर लिख जिसमें आप लोग को सुविधा हो सके और आप लोग अच्छे से तयारी कर सको ठीक है आगे बढ़ते हैं निमलिकत विश्यों में से किसी एक पर आप लोग को अपनी भाश शली में निबंध लिखना है छे निबंध है तो छे को अच्छे से आप जरूर देख लें कोई ए संख्या मैंने सामने दे दिया है उमिद है वीडियो आप लोग को अच्छे लेगी लाइक बिल्कुल करें अगर आप लोग को पसंद आती है वीडियो और अपने दोस्तों से जिनकी भी तैयारी चल नहीं बोर से संबंदित उन तक ये वीडियो जरूर पहुचाए समय क्वचाए समय पहुचाए से